देश की आन बान और शान, हमारी सीमा के सजग प्रहरी हमारे जवान, जिनकी शहादत को बड़ी शिद्दत के साथ सम्मान दिया है Haryana सरकार ने। दरअसल झज्जर के नए बस स्टैंड का नाम अब शहीद अमित देशवाल के नाम से किए जाने का मनोहर लाल सरकार ने फैसला लिया है। इस फैसले के तहत बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ओपी धनखड़ ने नए बस स्टैंड का नामकरण शहीद अमित देशवाल के नाम से करने के लिए आए थे।
मैं Haryana सरकार का मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी, परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा जी का सबसे पहले धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने शहीद अमित देशवाल के नाम पर बस अड्डे का नामकरण किया है। आज एक और अच्छी बात, क्योंकि शहीद बहुत हैं हमारे इलाके में, प्रदेश में भी बहुत शहीद हैं, सब शहीदों का नाम उतना नहीं हो पाता, बहुत संस्थाओं के नाम उनके नाम पर नहीं हो पाते। तो आज यहाँ के जी एम एन के गर्ग जी से ने ये हामी भरी है, मैंने बात की उनसे कि जो शहीदों के गांव से बसें आती हैं उन पर उन शहीदों के चित्र बनवाकर उनके नाम से एक्सप्रेस बसें उनका नामकरण करेंगे। ये और भी अच्छी बात हुई। देखिए, वीरों का नाम, वीरों की शौर्य गाथा आने वाली पीढ़ियों में शौर्य बढ़ाती है, वीरता बढ़ाती है। इसलिए जितना ज़्यादा वीरों का नाम, शहीदों का नाम, बलिदानियों का नाम होगा, उतना ही ज़्यादा जो है हमारी नई पीढ़ी तेजस्वी बनेगी। एक आग्रह मैंने सभा में भी किया है, मीडिया के माध्यम से भी करना चाहता हूँ कि पंचायत मंत्री के नाते जब मुझे मौका दिया था इलाके ने, तो हर गांव में मैंने ग्राम गौरव पट लगवाए थे और वो आधे से अधिक गांवों में लगे हुए हैं। उन गौरव पटों के आसपास का जो स्थान है उसको सुंदर रखें, गौरव पटों को साफ सुथरा रखें। कई बार कोई भाई उन पे पोस्टर लगा देता है, कई बार कोई उनके आसपास जो है वो उपले गोसे पात देते हैं। उस पर गांव के वीरों के नाम है, शहीदों के नाम है, बलिदानियों के नाम है। मेरा निवेदन है एक्स सर्विसमैन से, पूर्व सैनिकों से कि कोई ना कोई कमेटी बना के ऐसे शहीदों के जितने भी स्मारक हैं उनके आसपास सौंदर्यकरण का काम, उनको गौरवपूर्ण रखने का काम जरूर करें। ये प्रार्थना मैं मीडिया के माध्यम से भी करना चाहता हूँ।
आपको बता दें कि इस कार्यक्रम में प्रदेश के परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा, सांसद डॉक्टर अरविंद शर्मा को भी शामिल होना था, लेकिन किसी कारणवश कार्यक्रम में शामिल नहीं हो पाए। अब ऐसे में कार्यक्रम में केवल ओपी धनखड़ और बादली के कांग्रेस विधायक कुलदीप वत्स ने ही भाग लिया। बीजेपी अध्यक्ष ने पूर्व सैनिकों और सामाजिक संस्थाओं से आह्वान किया कि वे एक समिति बनाकर इन गौरव पट के आसपास सौंदर्यीकरण कराएं। साथ ही उन्होंने सामाजिक और स्वयंसेवी संस्थाओं के अलावा गांव की पंचायतों से भी आह्वान किया कि वे अपने अपने क्षेत्र में नशा रोकने का प्रयास करें, क्योंकि नशे से न सिर्फ परिवार के परिवार उजड़ जाते हैं बल्कि युवा पीढ़ी भी बर्बाद हो जाती है। Surya Samachar के लिए झज्जर से प्रदीप धनखड़ की रिपोर्ट।